Hello guys, this is Darshan. आज मैं आपको बताऊंगा कि आप BUSY ACCOUNTING SOFTWARE में अगर आप बिना जीएसटी नंबर वाले बिल काटते हैं यानी कि बी टू सी, तो उसमें आप QR code payment के लिए कैसे ऐड कर सकते हैं। बिजी में ये सुविधा उपलब्ध है कि आप अपना QR code उसमें एंटर कर सकते हैं। सो, यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे अब हमको सबसे पहले आना है कॉन्फ़िगरेशन। कॉन्फ़िगरेशन में आप देखिए, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये कॉन्फ़िगरेशन में देखिए feature and option, feature and option में हमको क्या करना है, हमको यहाँ पे आना है, किसमें हमको आना है जीएसटी एंड वेट में। ओके, then आपको क्या करना है, then आपको यहाँ पे ई वे बिल में आपको नो नो अगर आप यूज़ करते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप ई इनवॉइस में आपको यस करना है। और यहाँ पे देखिए एक और ऑप्शन आ जाएगा B to C Q R code required, इसको यस कर देना है, ठीक है। Then आपको कॉन्फ़िगर पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए मैंने अपनी डिटेल भरी हुई है। यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, नेम भरना है। देखिए मैंने यहाँ पे अपना नेम भर दिया। फिर उसके बाद UPI आईडी भर देनी है। UPI आईडी आप किसकी भर देंगे, अपनी, जिसमें आपको पेमेंट चाहिए। जैसे मैंने अपना लिख दिया, ठीक है। यहाँ पे मैंने अपना अकाउंट नंबर दे दिया, यहाँ पे मैंने अपना आईएफएससी कोड दे दिया। तो यहाँ पे जो मेन जो बात है वो कौन सी है, यहाँ पे UPI आईडी की है। बिना UPI आईडी के मतलब आपको स्कैन करने में प्रॉब्लम होगी, तो यहाँ पे ओके कर दीजिए और F2 press करके इसको सेव कर दीजिए, ठीक है। जैसे ही आपने सेव किया उसके बाद क्या होगा, उसके बाद यहाँ पे हमारे पास हमारे पास क्या होगा, हमारे पास सेकेंड एक और आपको सेटिंग ऑन करनी है। उसके बाद आपको आना है इनवॉइस एंड डॉक्यूमेंट, ठीक है। तो इनवॉइस एंड डॉक्यूमेंट आपको कहाँ मिल जाएगा, ये मिल जाएगा इनवॉइस एंड डॉक्यूमेंट। आपको इसमें आना है, इसमें आपको प्रेस करना है स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड में आपको सेल इनवॉइस में क्लिक कर देना है, सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा print e invoice B to C Q R code, इसको यस कर दीजिएगा। जैसे आप इसको यस कर देंगे, ठीक है, यस करने के बाद सिंपली क्या कर देना है, सिंपली यस करने के बाद इसको यहाँ पे सेव कर देना है। F2 press करके भी आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, बाहर आ जाएंगे। जैसे ही हम बाहर आ जाएंगे, अब हम क्या करेंगे, अब हम सबसे पहले कोई भी एक बिल जनरेट करेंगे। जैसे मैंने यहाँ पे एक बिल जनरेट किया, ठीक है, और मैंने यहाँ पे सपोज करिए कोई बिल एंट्री किया है, तो यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी एक बिल बना हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए अजीत वाधवानी के नाम पे मैंने एक बिल बनाया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे forty four thousand rupees two hundred forty three, यानी कि मैंने चौवालीस हज़ार दो सौ तिरालीस रुपये का ये बिल ऑलरेडी अजीत वाधवानी के नाम से बना के रखा है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, हम इसका प्रीव्यू देखेंगे सेल इनवॉइस का।
प्रीव्यू देखेंगे। जैसे ही सेल इनवॉइस में आए, जहाँ पे देखिए ये प्रीव्यू देखेंगे, हम स्टैंडर्ड फॉर्मेट में ही देखना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम स्क्रॉल डाउन नीचे करेंगे तो ये देखिए ये QR CODE आ गया हमारा, ठीक है, ये हमारा QR CODE आ गया। इसके बाद जो ने-, नेक्स्ट स्क्रीन होगी वो मेरी मोबाइल की होगी, जिसमें आपको पता चलेगा कि जैसे ही आप इसको स्कैन करते हैं पेटीएम, गूगल पे और भी जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, तो वहाँ पे इस बार कोड से वो स्कैन कर लेगा अमाउंट को और आपके जो UPI आईडी है उसको भी स्कैन कर लेगा। सिर्फ आपको पे बटन पे क्लिक करना है और आपका पे हो जाएगा। तो अगली स्क्रीन मेरी मोबाइल की, okay.
Welcome, now I am gonna show you, अब मैं आपको दिखाऊंगा कि आप you PhonePe से किस तरीके से आप बारकोड स्कैन करेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने बारकोड पे क्लिक किया और ये देखिए ये मैंने बारकोड बिजी से स्कैन किया और ये देखिए यहाँ पे मोबाइल नंबर, UPI आईडी और यहाँ पे अमाउंट ऑटोमेटिक भर गया। आप, आप इसको पे कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, बिजी से आप बारकोड जनरेट करके जिनका जीएसटी नंबर नहीं है, यानी कि बी टू सी बिल्स में बारकोड जनरेट करके पेमेंट कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। तब तक के लिए शुक्रिया।